हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 12th का रसायन विज्ञान का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है त्रिविमीय जालक या क्रिस्टल जालक। तो त्रिविम जालक या क्रिस्टल जालक क्या होते हैं, इसका परिभाषा क्या होता है, इस वीडियो में हम समझेंगे। और उसके बाद हम देखेंगे कि क्रिस्टल जालक या त्रिविमीय जालक के कितने प्रकार होते हैं, उसको हम समझेंगे। अब बहुत ही आसानी तरीके से आपको समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पे याद रखेंगे ठोस अवस्था का ये पार्ट है, तो याद रखेंगे हमें पढ़ना है त्रिविम जालक, त्रिविम जालक या इसे ही हम क्रिस्टल जालक के नाम से भी जानते हैं, क्रिस्टल जालक। तो सबसे पहली पॉइंट ये आता है कि त्रिविम जालक या क्रिस्टल जालक कहते किसे हैं। यदि इसके सबसे पहले यदि हम इसके परिभाषा पे बात करें तो इसका परिभाषा यही होता है, ध्यान से सुनिएगा, परिभाषा यही होता है कि त्रिविम आकाश में अवयवी कणों की एक नियमित व्यवस्था को हम क्रिस्टल जालक कहते हैं। समझ में आया क्या कहा जा रहा है? कहा यह जा रहा है कि त्रिविम आकाश में, त्रिविम आकाश में जो अवयवी कण होते हैं ना, अवयवी कण, अवयवी कणों की एक नियमित व्यवस्था को, नियमित व्यवस्था को भैया क्या कहते हैं हम, क्रिस्टल जालक या त्रिविम जालक कहते हैं। मतलब त्रिविम आकाश में अवयवी कणों की एक नियमित व्यवस्था को हम क्या कहते हैं, क्रिस्टल जालक या त्रिविम जालक कहते हैं। अब इसमें पॉइंट्स आता है कि भैया ये अवयवी कण है क्या। तो अवयवी कण का मतलब होता है भैया जिनसे, जिनसे मिलकर, जिन कणों से मिलकर क्रिस्टल बना होता है उस कणों को ही हम अवयवी कण कहते हैं। तो आपको ध्यान से या, याद रखना है इसका डेफिनेशन सबसे पहले कि त्रिविम आकाश में अवयवी कणों की एक नियमित व्यवस्था को त्रिविम जालक या क्रिस्टल जालक कहते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे डेफिनेशन लिख दे रहे हैं, उसके बाद हम बात करेंगे। तो डेफिनेशन क्या लिखेंगे, लिखेंगे यही त्रिविम आकाश में अवयवी कणों की एक नियमित व्यवस्था को त्रिविम जालक या इसे हम क्या कहते हैं, क्रिस्टल जालक कहते हैं। ठीक है, तो आशा करते हैं आपको डेफिनेशन याद हो गया होगा। क्या कहा जा रहा है, किसी त्रिबिंब आकाश में अवयवी कणों की एक नियमित व्यवस्था को त्रिबिंब जालक या क्रिस्टल जालक कहते हैं। तो आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा कि त्रिबिंब जालक या क्रिस्टल जालक क्या होते हैं। अब आते हैं कि त्रिबिंब जालक या क्रिस्टल जालक के प्रकार कितने होते हैं। तो याद रखेंगे, अब आते हैं इसके प्रकार पे। जब इसके प्रकार आपको बताया जाएगा तो आपको त्रिबिंब जालक भी अच्छे से समझ में आएगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, अब देखेंगे क्रिस्टल जालक या त्रिबिंब जालक के प्रकार। ठीक है, तो याद रखेंगे दोस्तों, क्रिस्टल जालक या त्रिबिंब जालक के कितने भैया, तीन प्रकार होते हैं। कितने, तीन प्रकार होते हैं। और वो कौन-कौन से होते हैं उसको हम देख लेते हैं। तो सबसे पहला प्रकार होता है, सबसे पहला प्रकार का नाम है एक बीमीय क्रिस्टल जालक। एक बीमीय क्रिस्टल जालक। तो सबसे पहला पॉइंट ये आता है कि एक बीमीय क्रिस्टल जालक कहते किसे हैं। तो याद रखेंगे दोस्तों, एक बीमीय क्रिस्टल जालक इसे कहेंगे कि ऐसा त्रिबिंब जालक, मतलब ऐसा त्रिबिंब जालक या ऐसा क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण एक सरल रेखा में व्यवस्थित हो, उसे हम क्या कहते हैं, एक बीमीय क्रिस्टल जालक कहते हैं। समझ में आया? कहा यह जा रहा है भैया क्रिस्टल जालक का ही तो ये प्रकार है ना, ये भाग है, तो हम यही कहेंगे ऐसा क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण एक सरल रेखा में व्यवस्थित हों, उसे हम क्या कहते हैं, एक बीमीय क्रिस्टल जालक कहते हैं। समझ में आ रहा है ना? मतलब इनके जो अवयवी कण होंगे, अवयवी कण क्या होंगे, सरल रेखा में व्यवस्थित होंगे। ठीक है, उसे जो जिनके अवयवी कण एक सरल रेखा में व्यवस्थित होंगे उसे हम एक बीमीय क्रिस्टल जालक कहते हैं। तो यही कहा जा रहा है कि ऐसा क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण सरल रेखा में व्यवस्थित हों उसे हम क्या कहते हैं भैया, एक बीमीय क्रिस्टल जालक कहते हैं। एग्जाम्पल से आपको समझाया जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे डेफिनेशन लिखवा दिया जाए। लिखेंगे क्या, ऐसा क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण सरल रेखा में व्यवस्थित होते हैं उसे हम क्या कहते हैं भैया, उसे एक बीमीय क्रिस्टल जालक कहते हैं।
ठीक है, तो हमने यहाँ पे डेफिनेशन लिख दिया है, ऐसा क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण एक सरल रेखा में व्यवस्थित होते हैं उस उसे ये क्या कहते हैं, एक विमीय क्रिस्टल जालक कहते हैं। तो आशा कर रहे हैं आपको समझ में आ रहा होगा। यदि एग्जाम्पल से हम एक, एक फिगर से बता दें तो इनके अवयवी कण कैसे भैया, इनके अवयवी कण सरल रेखा में व्यवस्थित होंगे, जैसे इस प्रकार, ये एक सरल रेखा की तरह है कि नहीं, तो भैया इनके अवयवी कण एक सरल रेखा, एक स्ट्रेट लाइन में क्या होंगे, व्यवस्थित होंगे। ठीक है, अब आते हैं इसके दूसरे प्रकार पे। तो याद रखेंगे इसका दूसरा प्रकार होता है द्विविमीय, द्विविमीय क्रिस्टल जालक। तो द्विविमीय क्रिस्टल जालक किसे कहते हैं, यदि इसके परिभाषा पे बात करें तो इसका परिभाषा होता है ऐसा क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण किसी तल में व्यवस्थित हो उसे हम द्विविमीय क्रिस्टल जालक कहते हैं। मतलब ऐसा क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण, अवयवी कण कहाँ भैया, अवयवी कण किसी तल में, किसी तल में क्या हो, व्यवस्थित हो, उसे हम क्या कहते हैं, द्विविमीय क्रिस्टल जालक। एक विमीय क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण सरल रेखा में व्यवस्थित हो उसे हम एक विमीय क्रिस्टल जालक। द्विविमीय क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण किसी तल में व्यवस्थित हो, किसी क्या भैया, किसी तल में व्यवस्थित हो, उसे हम द्विविमीय क्रिस्टल जालक कहते हैं। तो डेफिनेशन हम यहाँ से लिख दे रहे हैं। डेफिनेशन क्या लिखेंगे, ऐसा क्रिस्टल जालक, ऐसा क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण कण किसी तल में व्यवस्थित हो उसे हम क्या कहते हैं, उसे द्विविमीय क्रिस्टल जालक कहते हैं। तो द्विविमीय क्रिस्टल जालक ऐसे क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण क्या होते हैं, किसी तल में व्यवस्थित हों, किसी भैया किसी तल में व्यवस्थित हों उसे द्विविमीय क्रिस्टल जालक, क्या भैया सरल रेखा में व्यवस्थित हों उसे एक विमीय क्रिस्टल जालक कहते हैं। जैसे तल का मतलब भैया कि ऐसे हम फिगर बना दें तो ऐसे एक नियमित व्यवस्था में तो होंगे ही होंगे और एक तल में भी व्यवस्थित होंगे। जैसे इसमें क्या है भैया, इसमें एक्स भी है और वाई भी है, तो ये तल हुआ कि नहीं, एक्स और वाई दोनों अक्ष हैं, तो इसका मतलब ये द्विविमीय इसमें है कि नहीं। एक, आ, एक ऐसे भी कह सकते हैं कि भैया जिनके अवयवी कण द्विविमीय में व्यवस्थित हों, ठीक है, क्योंकि द्विविमीय क्रिस्टल जालक, तो ये द्विविमीय है कि नहीं, एक्स और वाई दो विमीय हैं, तो यही कह सकते हैं कि ऐसा क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण किसी तल में व्यवस्थित हों उसे हम द्विविमीय क्रिस्टल जालक कहते हैं। अब आते हैं त्रिविमीय क्रिस्टल जालक, तो इसको थोड़ा सा मिटका दे रहा हूँ, यहीं पे हम लिख दे रहे हैं त्रिविमीय क्रिस्टल जालक को भी देख लेते हैं। त्रिविम क्रिस्टल जालक, त्रिविम क्रिस्टल जालक किसे कहते हैं, तो याद रखेंगे त्रिविम क्रिस्टल जालक ऐसे, ऐसा क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण क्या होते हैं भैया, त्रिविम में व्यवस्थित होते हैं, जिनके अवयवी कण त्रिविम में व्यवस्थित होते हैं, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं भैया, त्रिविम क्रिस्टल जालक कहते हैं। मतलब ऐसे अवयवी कण जिनके क्या होते हैं, जिनके अवयवी कण त्रिविम में व्यवस्थित होते हैं, त्रिविम में व्यवस्थित होते हैं, उसे हम त्रिविमीय क्रिस्टल जालक कहते हैं। त्रिविम का मतलब, सॉरी, त्रिविम का मतलब क्या होता है भैया, मान लेते हैं कि हम त्रिविम बनाते हैं, तो एक मान लेते हैं हम क्रिस्टल बनाते हैं, ये क्या हो गया एक क्रिस्टल, यहाँ पे हम ऐसे बना दे रहे हैं, तो ये भैया क्रिस्टल हमारा बन गया। तो यही कहा जा रहा है कि ऐसा क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण भैया त्रिविम में व्यवस्थित हों। त्रिविम का मतलब भैया यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर देख रहे हैं ना, तो इनके त्रिविम पर व्यवस्थित हैं, तो इसलिए कहा जा रहा है ऐसे क्रिस्टल जालक जिनके अवयवी कण त्रिविम पर व्यवस्थित हों उसे हम त्रिविम क्रिस्टल जालक कहते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको बहुत ही अच्छे से त्रिविम जालक और त्रिविम जालक के प्रकार या क्रिस्टल जालक के प्रकार आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो मैं यही कहूँगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है class 12th का रसायन विज्ञान का, तो आप इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। आ-, आशा करते हैं आपको समझ में आया होगा। तो यदि आपको कोई भी टॉपिक physics में, केमिस्ट्री में किसी भी क्लास का समझ में नहीं आता है तो उस बस केवल उस टॉपिक का नाम लिखना है यूट्यूब पर, अंत में हमारे चैनल का नाम लिख देंगे तो आपको वो वीडियो मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। अदरवाइज यदि आप class 12th का physics और केमिस्ट्री का चैप्टर वाइज सीक्वेंस में एक एक करके वीडियो को पढ़ना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया जाएगा physics और केमिस्ट्री दोनों का। उस लिंक पे क्लिक करके आप चैप्टर वाइज सीक्वेंस में एक एक करके वीडियो को पढ़ सकते हैं और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हैं। अदरवाइज आपको प्लेलिस्ट या डिस्क्रिप्शन समझ में नहीं आता है कि कैसे हम निकालें या कैसे हमें पता चलेगा, तो आपके लिए एक नंबर जारी किया जा रहा है, जो नंबर है eight eight seven four seven two six zero five eight, ये जो नंबर है इस नंबर पर केवल आपको व्हाट्सएप कर देना है और व्हाट्सएप नंबर है ये, इस पर आपको मैसेज कर देना है। जिस क्लास का भी अभी आपको पढ़ाई करना है, आपको क्लास टेंथ का physics और केमिस्ट्री का पढ़ाई करना है या class 12th का, तो आप केवल लिख सकते हैं class tenth physics chemistry video link, ठीक है, तो आपको वो वीडियो मिल जाएगा। या कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आता है, जैसे भैया आपको क्रिस्टल जालक समझ में नहीं आ रहा है तो क्रिस्टल जालक किसे कहते हैं वीडियो लिंक, इतना लिख देंगे तो आपको उसके नीचे आपको तुरंत लिंक दे दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।